नमस्कार दोस्तों ओडिसा स्टाइल में स्वागत है में सीटू आज मैं इस वीडियो में हर्बर लाइफ नुट्रिशन सेख में पानी में लेना चाहिए या दूद में लेने चाहिए इस बारे में वीडियो में बताऊंगी पानी में लेने से ज्यादा बजन कम होगा या इस सब सारे चीज में इस वीडियो में बताऊंगी सबसे पहले आप पानी भी ले सकते हैं दूद में ले सकते हैं पानी में लेने से क्या होता है आपका जो एक्स्टा कैलोरी आपको नहीं मिलेगा उनली प्रोटीन से जितना भी आपको मिलेगा उतना ही मिलेगा मतलब 90 ग् तक ही होता है, अगर आप हर लग डाइट के प्लान के अनुछा जा रहे हैं, तो आपको दो टाइम अगर पानी में टेक लेना है अपको और एक टाइम आपको अगर मिल ले रहे हैं तो आपका आपको 700-800 कैलोरीze आप दीन में ले रहे हैं इसलिए आपको दिन में इतना कम कैलोरीज लेने से आपको दिन में विकनेस फिल होगा, आपका हैरफॉल होगा, आपका जो मसल मास होते हो लोस होना स्टार्ट हो जाएगा, फेस ने जूरियां आ जाएगा, बहुत सरे से प्रोब्लम आप फेस कर सकेंगे, इसलिए मैं बोलती हूँ, में जब पहले बाद स्टार्ट की थी, तब मेरी कोस ने मुझे बोले थे कि आप स्कीम्ड मिल्क में ही लीजिए, मैंने एक महिना स्कीम्ड मिल्क में लिये, मेरा 4-5 kg में वेट लॉस की थी, उसके दूसरा महिना मैंने मिल्क नहीं लेना चाहा, मैं पानी में ली उस टाइम यह की अहींद सब्सक्राइब यह संद्ट केजिए इक महीनें पर उसके बाद मेरे में रिंकल्स हाने लगे थी मेरा फोल पफोल थो रहा था विक स्विल होता था मिरी छोटा बच्चा था उसको भी में गोदी में नहीं ले सकती थी इतना मुझे विकनेस फिल होता था बहुत नहीं तो आप skim fat-free milk में ही लीजिए बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए तो यह थी में आज की वीडियो आई होप आपका अच्छा लेगा अगर अच्छा लेगी तो प्लीज में चैनल का सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक यू